देखो अपन ने Computer के बारे में बेसिक चीज़ जान ली थी उस दिन। Computer सिस्टम क्या है समझ गए थे ना। Computer तीन चीज़ों से मिलकर बना, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूज़र। हर एक को अपने आप में हम इकाई बोल सकते हैं और इन इकाई के अंतर्गत भी ढेर सारी चीज़ें, जैसे हार्डवेयर में भी आपको अलग अलग चीज़ें मिल जाएगी। क्या क्या मिलेगा देखो, प्रिंटर है, मॉनिटर है, बेस यूनिट है, इसके अलावा स्पीकर्स है, माउस है, कीबोर्ड है और बहुत सारी चीज़ें आ जाती है जो क्या कहलाती है आपकी हार्डवेयर कहलाती है। इसके अलावा सॉफ्टवेयर की बात करते हैं। सॉफ्टवेयर का नाम सुने कि नहीं इसके पहले बताओ ज़रा, सुने हो? कहाँ सुने सॉफ्टवेयर? Computer के अंदर सुने ना। देखो हम जो आ, क्या बोलते हैं एप्लीकेशन यूज़ करते हैं ना, किस चीज़ में, मोबाइल में एप्लीकेशन मतलब समझते हैं कि नहीं, व्हाट्सअप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम, इन सबको क्या बोलते हैं हम। तो ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो हार्डवेयर को निर्देश देते हैं। निर्देश कैसे देते हैं भाई, सिंपल सी बात, यूज़र क्या करेगा, हार्डवेयर से डायरेक्ट काम नहीं करा सकता, तो यूज़र और सॉफ्टवेयर के हार्डवेयर के बीच में ब्रिज का काम कौन करेगा, सॉफ्टवेयर। मतलब यूज़र सीधे इंटरेक्ट नहीं करेगा, वो क्या करेगा, कोई ना कोई प्रोग्राम लिखेगा और उस प्रोग्राम को किसको फीड करेगा, हार्डवेयर को। उस आधार पर यह हार्डवेयर काम करता है। तो हमारे लिए तीनों यूनिट इंपॉर्टेंट है, जिसके अंतर्गत हमने हार्डवेयर के बारे में बात कर ली थी, ये बेसिक चीज़ें देख ली थी, इनपुट आउटपुट प्रोसेस। साथ ही मैंने आपको क्या बताया था, ब्लॉक डायग्राम समझा दिया था ना, किस प्रकार Computer में इनपुट होता है, किस प्रकार ये सारी प्रोसेस होती है, स्टोरेज होता है, आउटपुट आता है, तो ये सब काम होता है, ये ब्लॉक डायग्राम कहलाता है। ये डिटेल वाला, ये समझने के लिए है, पर आप एग्जाम में कौन सा बनाओगे, ये वाला। इसके अलावा हमने क्या देखे थे और हार्डवेयर के अंतर्गत हमने ये सारे पार्ट्स देखे थे जितने भी मैंने बताया भी था आपको, फिजिकल रूप से जो जो चीज़ें होती है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। देखो यहाँ पे आपको कैबिनेट बताया था मैंने, कैबिनेट के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती है, ये बेसिक चीज़ें हैं या समझने के लिए। मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड मेन एक्सपेंशन स्लॉट होता है या कार्ड होता है, जिसके अंतर्गत Computer में जितनी भी चीज़ें उपलब्ध होती है वो आपस में कनेक्ट होती है। जैसे यहाँ सीपीयू का स्लॉट होता है, मेमोरी का स्लॉट होता है, एक्सपेंशन कार्ड होते हैं, या फिर आप देखोगे हार्ड डिस्क का कनेक्टर, या पीछे पोर्ट देखोगे, सीमोस बैटरी, बायोस है, सारी चीज़ें कहाँ इनबिल्ट होती है आपकी मदरबोर्ड में। मदरबोर्ड ना हो तो Computer चलेगा क्या? नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये मदरबोर्ड हो गया। मदरबोर्ड के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, यानी कि जो अंदर मैंने जो जो चीज़ें बताया आपको वो सब दिख रही है यहाँ पे। अब बात करते हैं हम सॉफ्टवेयर की। तो सॉफ्टवेयर मैंने बताया ना, कोई भी प्रोग्राम जो हम Computer को काम कराने के लिए फीड करते हैं उस प्रोग्राम को हम क्या बोलेंगे, सॉफ्टवेयर। और प्रोग्राम के कलेक्शन को भी सॉफ्टवेयर बोला जा सकता है, यानी कि हम सीधे बोल सकते हैं एक पर्टिकुलर प्रोग्राम भी सॉफ्टवेयर है और प्रोग्राम के कलेक्शन को भी क्या बोल सकते हैं, सॉफ्टवेयर। मतलब ऐसा हम बोलें कि जैसे आपका व्हाट्सअप है, क्या क्या काम करता है व्हाट्सअप बताओ जरा। Chatting, video call, voice call, status है, स्टोरी है, दुनिया भर की पंचायत, ब्रॉडकास्ट है, सब काम कौन कर रहा है, व्हाट्सअप। एक प्रोग्राम चल रहा है वहाँ की मल्टीपल प्रोग्राम चल रहा है, तो इसका मतलब एक सॉफ्टवेयर में मल्टीपल भी चल सकते हैं। शुरुआत में जब आया था तो हम चैटिंग बस कर सकते थे, है ना, या वीडियो फोटो भेज सकते थे, चैटिंग ही मान लो। फिर धीरे धीरे कॉलिंग का आ गया, है ना, स्टेटस आ गया, डीपी, दुनिया भर की पंचायत हो गई। तो इसका मतलब हमारे पास में क्या है कि एम एस वर्ड भी एक प्रकार का क्या है, सॉफ्टवेयर। तो एम एस वर्ड एक काम करता है, ढेर सारे काम करता है, ढेर सारे न्यू डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, फाइंड एंड रिप्लेस कर सकते हैं, स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक कर सकते हैं, या फिर हम जो है पैराग्राफ पे काम कर सकते हैं, पिक्चर ला सकते हैं, वाटर मार्क ला सकते हैं, बैकग्राउंड चेंज, कितने सारे काम करेंगे। तो एक से अधिक प्रोग्राम के कलेक्शन को हम क्या बोल रहे हैं, सॉफ्टवेयर बोल रहे हैं, ठीक है। अब सॉफ्टवेयर अलग अलग हो सकते हैं, वर्ड एम एस वर्ड हो सकता है, एम एस एक्सेल हो सकता है, पावर पॉइंट हो सकता है, फोटोशॉप हो सकता है, पेज मेकर है। अब यहाँ ध्यान से देखो, हार्डवेयर तो आप समझ गए, हार्डवेयर क्या है, जो भी हमारी फिजिकल चीज़ें होती है, जैसे हमारे सामने जो दिख रही है, उनसे हम डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं कर पाते, मतलब हमारी भाषा नहीं समझेंगे। तो हमारी भाषा समझाने के लिए मान लो यहाँ पे यूज़र है, तो ये यूज़र क्या करता है, इन सॉफ्टवेयर के माध्यम से हार्डवेयर को निर्देश देता है कि काम कैसे करना है। जैसे आपका कैमरा है, मोबाइल में कैमरा देखे, कैमरे से फ़ोटो निकालना है, मतलब पीछे देखे होंगे ना, गोल गोल चार पांच कैमरे रहते हैं, उन कैमरे को अगर चलाना तो कोई ना कोई सॉफ्टवेयर लगेगा। बताओ कौन सा सॉफ्टवेयर लगता है? अंदर कैमरा नाम का सॉफ्टवेयर रहता है। अगर वो ना रहे तो सॉफ्ट फोटो निकाल पाओगे क्या? डायरेक्ट कैमरा ऐसे खींचोगे, निकाल फोटो निकाल, नहीं ना। तो सॉफ्टवेयर होना जरूरी कि नहीं, ये बताओ। सॉफ्टवेयर में भी मेन कैटेगरी दो हो जाती है, एक तो सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर बोले तो बेस सॉफ्टवेयर। बेस मतलब आप ऐसा बोल दो, रोटी कपड़ा मकान था पहले, अब क्या आ गया स्वास्थ्य और शिक्षा। ये पांच चीज़ें, ये पांच चीज़ें क्या है आपकी बेसिक नीड है। बेसिक नीड मतलब जन्म जा जन्म से ही वो प्राप्त हो गई समझो, भले ही प्राप्त नहीं हुई परंतु होना जरूरी है। वो नहीं रहेगी तो आप कैसे माने जाओगे, बेकार, समझ गए। जैसे शिक्षा नहीं रही तो बेकार, स्वास्थ्य नहीं रहा तो मर जाओगे, रोटी कपड़ा नहीं रहा तो भी मैं कोई दिक्कत, मतलब सब में दिक्कत है। तो ये बेसिक चीज़ जो होती है, ऐसे कंप्यूटर में भी सॉफ्टवेयर जो सबसे बेसिक होते हैं, जिनकी ज़रूरत हमको पड़ती ही पड़ती है, उनको क्या बोलते हैं, उनको सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब आप बहुत सारी चीज़ें देखे होंगे, जैसे कंप्यूटर है, कंप्यूटर पढ़ाई के लिए ज़रूरी, परंतु अगर शौक के लिए है तो अलग से चीज़ें हो गई। भाई हमने गेम खेलने के लिए कंप्यूटर लाए, हमने वीडियो एडिटिंग के लिए कंप्यूटर लाए, ये हमारी ज़रूरत अलग हो गई अलग। ऐसे ही कंप्यूटर में भी कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो ज़रूरत के हिसाब से यूज़ किए जाते हैं। जैसे रो और कॉलम में काम करना है, फॉर्मूला में काम करना है, सीट बनाना है, तो आपको एक्सेल की ज़रूरत पड़ेगी। आपको एम एस वर्ड किसके लिए ज़रूरत पड़ता है, वर्ड प्रोसेसिंग करना है, टेबल में काम करना है, पिक्चर में, पैराग्राफ में, तो किसकी ज़रूरत पड़ेगी, वर्ड की। आपको पीपीटी में काम करना है, प्रेजेंटेशन बनाना, तो पावर पॉइंट की। तो सबकी ज़रूरत डिफाइन है कि नहीं अलग अलग, कि कोई ऐसा हम बोल सकते हैं कि ये सब कॉमन है। जैसे मान लो वर्ड प्रोसेसर है, तो ये कॉमन है क्या बताओ? वर्ड प्रोसेसर कॉमन नहीं है। क्यों नहीं है कॉमन बताओ जरा।
क्योंकि उसका काम स्पेशल है, है ना। तो मतलब ज़रूरत के हिसाब से। उदाहरण के लिए कार हर व्यक्ति खरीदता है क्या? अभी आसपास देखो अपने, हर व्यक्ति खरीदता है क्या कार? अब पैसा आ गया तो खरीदने लगे, परंतु ज़रूरत है तो अभी खरीद रहा है, किसी को ज़रूरत नहीं खरीदेगा नहीं। पर रोटी कपड़ा मकान और जो बेसिक चीज़ है वो सबके पास होना चाहिए। ऐसे ही सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर को हम कैसे समझेंगे? कंप्यूटर को चालू करने के लिए जिस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है उसे हम क्या बोलेंगे? उसे क्या बोलेंगे? System software. जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम, आपके मोबाइल में एंड्रॉयड है कि नहीं? एंड्रॉयड नहीं रहेगा तो व्हाट्सअप इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका मतलब एंड्रॉयड एक प्लेटफॉर्म है। क्या है? जैसे मान लो ये स्ट्रक्चर नहीं रहेगा तो आप पढ़ पढ़ पाओगे यहाँ पे? तो ये एक स्ट्रक्चर है। ऐसे ही सॉफ्टवेयर में हम देखें तो सबसे बेसिक जो होता है वो क्या कहलाता है आपका? ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे एंड्रॉयड हो गया, विंडोज़ हो गया, आईओएस हो गया, मैक हो गया, ये सब क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है। उसके बाद ज़रूरत पड़ने पे कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो समझ गए आप, बहुत सारे अपने जैसे गेम खेलना किसी को तो पबजी इंस्टॉल कर लिए, पर जो नहीं खेलता वो इंस्टॉल करेगा नहीं ना। परंतु कंप्यूटर को चालू रखने के लिए इस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत तो सबको पड़ रही, तो इसलिए इसे क्या बोल दिया हमने? System software. एक और सॉफ्टवेयर होते हैं जिसे हम बोलते थे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। अब अगर आपसे पूछे कि मेन कैटेगरी बताओ जो दो होती है, तो दो कौन कौन सी है? सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन। पर ऐसा बोलेगा कि तीसरा कौन सा है, तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बता दोगे। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं। देखो एंटीवायरस सुने आपने, आपके मोबाइल में भी रहता है पर काम नहीं करता, इंस्टॉल मत करना क्योंकि मोबाइल में वायरस आते ही नहीं है वो, और आप इंस्टॉल कर लोगे तो और दिक्कत हो जाएगी, स्पाईवेयर और दुनिया की चीज़ें आ जाती है। सिस्टम मेंटेनेंस करने के लिए जिन सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है वो क्या कहलाते हैं? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। जैसे आप समय समय पे आप बैटरी डाउन हो जाती है, आपकी भी होती कि नहीं, कभी चक्कर आ जाता है, कभी कुछ होता है, ग्लूकोज पीते हैं। ग्लूकोज हमेशा पीते हैं, कब पीते हो? जब मेंटेनेंस करना हो। तभी एनर्जी ड्रिंक कब पीते हैं आप बताओ? एनर्जी ड्रिंक की ज़रूरत कब पड़ती है? जब बॉडी में वीकनेस आती है, गर्मी के समय में देखे होंगे। तो वो कब पड़ती है ज़रूरत? जब हमारा सिस्टम सही ढंग से काम नहीं कर रहा तो मेंटेनेंस कर लो भाई, थोड़ा सा खा पी लो, मजबूत हो जाओ और फिर से काम पे लग जाओ। दिन भर में थोड़ा आलस टाइप आता है, कॉफ़ी पी लेंगे, चाय पी लेंगे, उसमें क्या रहती है बूस्टर टाइप की स्थिति भाई, वो अपनी जो कोशिकाओं है उसको जैसे भूख लगी है तो भूख लगती है तो हम लुंज लुंज लगेंगे, तो वो क्या करती है हमारी कोशिकाओं को भुला देती है कि तुमको भूख लगी, तो भुला दी तो गलत करी कि अच्छा करी कॉफ़ी चाय ने? गलत। पर आपको क्या लगता है अच्छा है ना, तो अच्छा नहीं लगना चाहिए। चलो बात की बात है, चाय के शौकीन लोगों को बुरा लग जाएगा। आगे चलें, यूज़र तो आप जानते ही हो, आप भी यूज़र है, मैं भी यूज़र हूँ, इसरो में जो काम कर रहा है वो भी यूज़र है, तो अलग अलग कैटेगरी में हो सकते हैं कि नहीं। हम नॉर्मल यूज़र में जाएंगे, कोई यूज़र ऐसे दिन रात गेम खेल रहा है तो वो क्या कहलाएगा? गेमर।
कोई साइंटिस्ट है किसमें, कंप्यूटर में, जैसे इसरो में रॉकेट लॉन्चिंग या मिसाइल या परीक्षण कर रहा है तो वो वैज्ञानिक हो गया, ठीक है। तो स्पेशल यूज़र आ जाते हैं और एक कॉमन यूज़र आ जाते हैं। हमारे जैसे कि जो लोग हैं वो कैसे आ जाएंगे, कॉमन, कुछ भी लेटर टाइप कर लिए, आज ही टाइपिंग कर लिए, आज ही गेम खेल लिए, इंटरनेट भी चला लिए, सब थोक रेट में चल रहा है। तो अपन कैसे हैं, नॉर्मल, जनरल पर्पस समझ लो। तो ये हो गया हमारी बेसिक चीज़। अब बताओ मुझे एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर बोले तो कंप्यूटर के अनुप्रयोग कहाँ कहाँ उपयोग होता है। अब आप बोलोगे कहाँ उपयोग नहीं होता है, कहाँ नहीं होता बताओ, हर जगह हो रहा है। अब बताओ स्मार्ट वॉच भी पहन रहे हैं तो कंप्यूटर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? एनालॉग कौन पहनता है आज की डेट में, बहुत कम। हज़ार रुपये में स्मार्ट वॉच भी आ जा रही, लोकल कंपनी की तीन सौ चार सौ में जाती, पहन लेते हैं वो, है ना, चौकोन वाली कॉमन चलती है। और बल्कि एनालॉग महंगी आती है, आती ही नहीं आती, जैसे सनाटा लो, टाइटन लो तो चार तीन चार हज़ार, हज़ार के ऊपर कहानी है। पर पाँच सौ रुपये क्या जा रही है आपकी स्मार्ट वॉच। तो ज़्यादा फायदेमंद कौन सा है, स्मार्ट वॉच। पर स्मार्ट वॉच के बैकग्राउंड में कौन काम कर रहा है, कंप्यूटर। तो इसका मतलब आप पर्सनल यूज़ के लिए भी तो कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं। आप लेटर टाइप करना तो भी कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, शॉपिंग करना है, इंटरनेट बैंकिंग चलाना है, या जो भी चीज़ व्यापार करना है, सभी चीज़ों के लिए किसकी ज़रूरत पड़ रही है, कंप्यूटर की। तो कंप्यूटर के एप्लीकेशन बताने में थकोगे नहीं आप, थक जाओगे। तो बताना कितने, आठ दस है तो बताना है। देखो कैसे कंप्यूटर का उपयोग आज की डेट में छोटे लेवल से लेकर बड़े लेवल तक हर जगह, व्यापार में ले लो, घर में ले लो, या कहीं बिजनेस में ले लो, या फिर कोई ऑफिस में ले लो। तो आप किचन में देखो कि किचन में भी क्या आ रहा है, कंप्यूटर। कैसे बताओ जरा, माइक्रोवेव यूज़ करते हैं अपन, ऑटोमेटिक थोड़ी देर में अपन टाइमर लगाया कुछ जो भी है बंद हो जाता है। फ्रिज आ रही है आज की डेट में, ऑटो मोड में रहती है, रहती कि नहीं रहती? या फिर आप देखो वॉशिंग मशीन रहती है, कंप्यूटराइज्ड है सब। आप उसको कंप्यूटर नहीं बोल रहे हो, पर क्या बोल रहे हैं आप, वॉशिंग मशीन। बैकग्राउंड में क्या काम कर रहा है, कंप्यूटर। तो ऐसी चीज़ों को भी कंप्यूटर, कंप्यूटर के रूप में यूज़ करते हैं। House hold and personal use, मतलब घरों में और अपने पर्सनल काम के लिए भी हम क्या यूज़ कर रहे हैं, कंप्यूटर। जैसे कार देखो आप, अपने इधर रोबोट वाली कार तो आई नहीं है, परंतु कंप्यूटराइज कार आ गई है। लॉक हो जाता है कुछ भी, मतलब सेंसर वाली, होता है कि नहीं होता, ऑटोमेटिक बटन स्विच ऑफ हो जाती है अंदर से। ये वाली बटन भी आ जाएगी थोड़े दिन बाद, बोर्ड वाली। व्यक्ति सोता रहेगा, लाइट जल रहा है, लाइट जलते जलते नींद आया, फट से ऐसे बंद करा, सो गया, है ना, जगह पे रिमोट आता है ना। होम घरों में देखो पर्सनल रोबोट नौकर आ गए। नौकर बोले तो आपके जैसे कि लोग किसी की मतलब हेल्प करते हो, तो अब वो आपकी ज़रूरत ख़त्म हो गई है। घर में जैसे मान लो कोई एजेड पर्सन है जो भी है, तो क्या बोलेगा, चलो भागो उधर, मेरा मशीन काम कर लेगा रोबोट, चिट्ठी है ना, तो घर में आएगा वो, चाय बोलेंगे उसको, चाय बना के लाएगा। इसके अलावा बैंकिंग या शॉपिंग में आपको यूज़ करना है तो बैंकिंग के लिए भी क्या कर रहे हैं आप, लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल का उपयोग कर रहे हैं। आपका मोबाइल भी एक कंप्यूटर है। कैसा है, देखो सामने मोबाइल है पर बैकग्राउंड में कौन काम कर रहा है, कंप्यूटर, तो वो भी है। शॉपिंग करते कि नहीं करते, ऑनलाइन करते हो, तो शॉपिंग में भी क्या यूज़ हो रहा है, Computer. तो इतनी सारी चीज़ें बताओ, इनमें दो दो लाइन लिखोगे तो बहुत है, दो लाइन ही तो लिखना है, ज़्यादा थोड़ी डिस्क्राइब करना है। अगला देखोगे आप, देखो ये देखो यहाँ पे ये कार है, जीपीएस लगा दिए। अभी आने वाले समय में कार ऐसी भी आ जाएगी, जीपीएस में लोकेशन सेट कर दो, पहुँच जाएगी वो। और बस इतना सिस्टम डालने की ज़रूरत है इधर, अपने इधर अपने इधर तो कोई सिस्टम नहीं डालना, वो कार को लाना ही बस है। अपने इधर इतना ही दिक्कत है, गड्ढा नहीं रहना चाहिए, है ना, अनावश्यक ब्रेकर है अपने इधर, कहीं भी गांव वाले ही बना देते हैं ऐसे करके, है ना, थोप देते बोले तो कंडा थोपते जैसे। और दूसरी चीज़, गैया ही खड़ी बीच में, वो कार बेचारी थक गई वहीं खड़ी खड़ी इधर उधर हो रही है, वो गैया हटने नहीं है, रहते ना गैया, पूरी ट्रक ट्रक बेचारा साइड से जाता है, ट्रक बेचारे बोलेंगे रोड ख़राब करता है बेचारा ही है। तो देखो ये गेम खेलने के लिए रोबोट देखो यहाँ, ये देखो पड़ी है, चैटिंग कर रही है, उसका नौकर साफ सफाई कर रहा है, है ना, कर रहा है कि नहीं कर रहा, वैक्यूम क्लीनर चल रहा है। अगर दिमाग सर का उसको वो ही उठा दिया कान की जड़ में खींच के, वो देखे कि नहीं देगा। तो इसलिए सिंपल सी बात है, मशीन के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। मशीन थकी, एक मूवी देखना आप रोबोट वाली, मैं नाम भूल गया उसका, साउथ की है। उस मूवी में वो व्यक्ति सबके लिए, जैसे मान लो अभी बच्चे क्या करते, जो थोड़े सियाने हो जाते अपने घर के बुजुर्ग, तो उनकी हेल्प नहीं करते, पड़े रहे बच्चा, है ना, पर हाँ फेंक देते, तो वो कुर्सी में रहेगा, उसको ऑर्डर देगा कॉफ़ी चाय या फिर मेरी हेल्प कर, इधर ले जा, घुमाने ले जा, तो सब करता है। परंतु उस रोबोट में ये दिक्कत होती है कि अगर आप उसको उल्टा या फिर जो भी मारने को कुछ करने की कोशिश करते हो, जैसे मान लो उदाहरण के लिए उनने कॉफ़ी लाया, लेट हो गए, तो गुस्से से अपन क्या बोलते हैं, व्यक्ति के मुँह फेंक देते कि नहीं, मुँह फेंकते या मूवी में देखे होंगे, फेंक देते हैं। तो अगर अपन ने रोबोट को फेंके तो उसको ये लगेगा कि ये मेरे को मारने की कोशिश कर रहा है, तो उसके अंदर सेंसर है, उसके अंदर ये सेंसर है कि अगर कोई इसको मारने की कोशिश करता है, सेल्फ डिफेंस मोड ऑन हो जाता है। मतलब अभी हमारे कंप्यूटर में सेल्फ डिफेंस मोड नहीं है, तो हम कितने भी चौबीस घंटे बहत्तर घंटे यूज़ करो, हैंग हो जाएगा पर चलते रहेगा। पर उस समय क्या बोलेंगे, ये इसको तो मेरी चिंता है ही नहीं, मारो इसको निकल के, तो वो रोबोट गला दबा देता है, मतलब कितने सारे मर्डर कर देता है वो। तो इसलिए सेल्फ डिफेंस मोड डालना भी ज़रूरी है। क्यों डालना ज़रूरी है भाई? सिंपल सी बात है, कोई उस रोबोट के साथ गलत कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो वो निपटा देगा उसको। तो जे जो मालिक रहता है उसी को निपटा देता है वो। सिंपल सी बात, दुश्मन है वो, मालिक थोड़ी है। तो उसमें बताया जाता है कि मशीनों पर ज़्यादा डिपेंड नहीं रहना। रोबोट मूवी में बताने का वो रहता है सिस्टम। जैसे चिट्टी मूवी में भी वही सिखाते, अपने को लगता है कि बिल्कुल आ जाना चाहिए चिट्टी इधर भी, जबकि उसमें बताते कि दुरुपयोग है वो मशीनों का। इसमें देखो कंप्यूटर इन एजुकेशन बोले तो शिक्षा के क्षेत्र में भी कंप्यूटर उपयोगी। कैसे? आप कंप्यूटर को सीख रहे हो तो भी कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ रही, बताओ।
नहीं पड़ रही। कंप्यूटर सीखने के लिए भी किसकी जरूरत पड़ रही है? मान लो उसी में वीडियो देख ली, उसी में प्रैक्टिस कर ली, सब काम चल रहा है। तो नेक्स्ट क्या हो रहा है, कंप्यूटर एज अ टीचर के रूप में काम कर रहा है। मान लो अभी मैं पढ़ रहा हूँ आपको, पर ये मेरा वीडियो आप अगर मोबाइल में देख रहे हैं तो मैं नहीं हूँ वहाँ टीचर, आपका टीचर वो मोबाइल या कंप्यूटर ही है। मैंने तो रिकॉर्ड करके डाल दिया, पर टीचर कौन है वहाँ पे, मोबाइल या कंप्यूटर। कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम आती तो क्या बोलते हो, गूगल, गूगल एंटिक चिल्ला देते यार, चिल्लाते कि नहीं चिल्लाते? तो प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए भी उपयोग करते हो। कंप्यूटर ट्रेनिंग के लिए भी उपयोग होता है। अभी देखो पेपर की तैयारी करना तो अपने ट्रेनिंग ले रहे हो उसी से, कितनी स्पीड आ गई या फिर क्वेश्चन सही आएगी, मॉक टेस्ट देना, सारी चीज़ें। आप एग्जाम देने जाओगे तो भी किसकी ज़रूरत पड़ेगी, कंप्यूटर की। तो इतने सारे उपयोग है। अब बताओ जैसे इंटरटेनमेंट की अगर बात करें, गेम खेलने के लिए कंप्यूटर, मूवीज़ के लिए, म्यूज़िक सुनने के लिए, कोई पेंटिंग वगैरह करना है, आर्टिस्टिक वर्क करना है, तो किसकी ज़रूरत पड़ेगी, कंप्यूटर की। इसके अलावा साइंटिफिक रिसर्च की बात करें, उदाहरण के लिए देखो विभिन्न प्रकार की बिल्डिंग है, कार है या फिर एरोप्लेन है, प्रक्षेपण केंद्र है मतलब जहाँ मिसाइल लॉन्चिंग होती है, अंतरिक्ष यान है, इनके मॉडल वगैरह तैयार करना है, सिमुलेशन टेक्निक करना है, इसरो में, डीआरडीओ में, सब जगह जाकर देखोगे तो भी कंप्यूटर उपयोग होता हुआ नजर आएगा। बिना कंप्यूटर के कोई चीज़ नहीं है। अब देखो रॉकेट लॉन्चिंग देखे कि नहीं, टीवी में देखे होंगे, तो जैसे वो लॉन्च होता है तो कितनी देर बाद उसके सारे पार्ट अलग होंगे, धीरे धीरे करके एक रहता है कि नहीं सिस्टम, तो वहाँ कंप्यूटर है तभी हो रहा है, पता चल रहा है। जैसे उड़ा और एकदम से पूरे पार्ट यहीं निकल गए और उपग्रह जो भेजे थे वो भी समुद्र में जाकर गिर गए। ऐसा होता है क्या? नहीं, सिस्टमेटिक चलता है। चांद के आसपास कैसे घूम ले रहा हो बता, तो मतलब क्या है, कंप्यूटर। आगे मैं पढ़ाऊंगा ऑपरेटिंग सिस्टम भी रहते रियल टाइम। रियल टाइम का मतलब समझते हैं कि नहीं? जैसे हमने मान लो मिसाइल लॉन्च की तो कितनी देर में लॉन्च होगी, हमारे कंप्यूटर तो अभी ऐसा क्लिक करते हैं हम, घूम रहा चकरा, थोड़ी देर बाद एम एस वर्ड ओपन होता है, तो इसको रियल टाइम थोड़ी बोलेंगे। इतनी देर में तो मिसाइल, जैसे मान लो चाइना या पाकिस्तान हमारे ऊपर हमला कर रहा है मान लो, और अपने मिसाइल लॉन्च करना, आकर गिरेगी मिसाइल, तब बोलते हैं हाँ लॉन्च हो रही है। तो ऐसा होगा क्या? नहीं, तुरंत इंस्टेंट एक्टिवेट होना चाहिए। मान लो हमने बोले कि आठ बज के दो मिनट दो सेकेंड में लॉन्च होना चाहिए, तो उतनी ही देर में लॉन्च होगी, उसको रियल टाइम बोलते हैं, है ना। और एक होता है आपका जो अपन चलाते रहते हैं नॉर्मल जो ऑपरेटिंग सिस्टम, उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहती है, इसलिए अपन यूज़ नहीं करते। मेडिकल क्षेत्र की बात करें तो मेडिकल क्षेत्र में कंप्यूटर यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है? पूरी पूरी बॉडी को घुसा देते हैं, चेक करके बता देते हैं कहाँ दिक्कत है, क्या है वो कंप्यूटर। एमआरआई होता है कि नहीं? पहले तो क्या होता था आपका एक्सरे वगैरह दुनिया भर की चीज़, काली स्क्रीन। अब एमआरआई में पूरा थ्री डी मॉडल बन जाता है, ठीक है। एमआरआई का आप जो है फुल फॉर्म बताओगे, अभी किसी को पता होगा, नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, इंटरनेट या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कंप्यूटर का उपयोग हो रहा है कि नहीं? इंटरनेट चलाते कि नहीं आप? किसके थ्रू चला रहे हो? कंप्यूटर के थ्रू। बिजनेस करते हो, बिजनेस बोले तो अमेजन से खरीद रहे हैं, तो अमेजन वाला भी कंप्यूटर के थ्रू बिजनेस चला रहा है ना, नहीं चल रहा है? तो वो क्या है आपका कंप्यूटर के थ्रू ही चलाना है। तो आपके मेन मेन टॉपिक यहाँ याद रखना, आप उन टॉपिक के अंदर आप अपना डिस्क्रिप्शन दे सकते हो। हाउस होल्ड पर्सनल यूज़ में, घरों में, उसके बाद एजुकेशन में, नेक्स्ट इंटरटेनमेंट में, नेक्स्ट साइंटिफिक रिसर्च में, ट्रीटमेंट के क्षेत्र में मतलब मेडिकल क्षेत्र में, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। ये मेन पॉइंट याद रखो, उसके अंदर आपको बनना चाहिए। इसके बाद पूछेगा कंप्यूटर की विशेषताओं को समझाइए। तो कंप्यूटर की विशेषता है, उसके फायदे की बात करोगे तो यहाँ सबसे पहले आ जाती है स्पीड। इंसान छः महीने में जो काम करेगा कंप्यूटर एक मिनट में कर लेगा। जोड़ घटाना गुणा भाग कितनी जल्दी प्रोसेस करता है वो। तो ये स्पीड इसकी काफ़ी ज़्यादा नैनो से मिली नैनो सेकंड में होती है, मतलब हमको कई घंटों लग जाएंगे और उसको मिली नैनो सेकंड लगेगा। एक्यूरेसी होती कि नहीं बताओ, हम जो काम करेंगे उसमें गलती होने की संभावना है, पर कंप्यूटर में नहीं है। अब गलत कब होता है कंप्यूटर में बताओ, जब हम उसको गलत इनपुट देंगे। अगर हमने गलत दिए तो उसकी गलती थोड़ी हुई, किसकी गलती हुई? हमारी। इसके अलावा डेलीजेंस, डेलीजेंस का मतलब कर्मठ। जैसे मान लो हम इंसान को बोलते काम करते रहे बेटा, एक समय तक आज्ञा मानेगा और एक समय बाद क्या बोलेगा, पकाया जा रहा चल भाग उधर, इतना काम थोड़ी करता हूँ, बोलेगा कि नहीं बोलेगा? पर कंप्यूटर बोलता है क्या? नहीं, वो अपने प्रति जिम्मेदार है, करते रहेगा वो। वर्सेटिलिटी का मतलब क्या हो जाता है, हर जगह उपलब्ध। जैसे अपन नहीं बोलते ईश्वर हर जगह व्याप्त है, उसी प्रकार कंप्यूटर भी हर जगह व्याप्त है। कहाँ नहीं है ये बताओ, बताओ आज की डेट में आपके पास ही दो तीन कंप्यूटर मिल जाते हैं, एक तो मोबाइल मिल जाता है, एक स्मार्ट वॉच मिल जाती है, और क्या मिल जाता है, ये ईयरफोन आने लगे आजकल ए आई वाले, दुनिया भर की चीज़ें, तो दो तीन तो आपके पास ही मिल जाते हैं। घरों में देखो, घर में मिल जाते हैं। टीवी आ गई एंड्रॉयड वाली, कंप्यूटराइज वाली नहीं आ गई। रिलायबिलिटी मतलब भरोसेमंद। अब इसमें हमने जो डाटा स्टोर कर दिया मतलब भरोसा कर सकते कि स्टोर है, पर इंसान पे स्टोर करते तो आज याद करा कल भूल जाए, ये भरोसा नहीं है, भूल जाता, पर वो भरोसेमंद है, है ना। तो उसमें हम जो भी चीज़ें स्टोर करते हैं वो स्टोर रहती है। अब आप बोलोगे डिलीट की जा सकती है, तो डिलीट आप कर रहे हैं ना, वो थोड़ी कर रहा है, कौन कर रहा है? इंसान। तो वो स्टोर, वो तो स्टोर करके रख लिया, कब तक? जब तक कि हम चाहेंगे। कंसिस्टेंसी मतलब लगातार, चौबीस घंटे लगातार काम कराओ तो भी करते रहता है, कोई रुकावट नहीं आती। मेमोरी है उसके पास, याद रखने की क्षमता है, उसी को स्टोरेज कैपेसिटी बोलते हैं, और पाव याद करने की क्षमता है उसके पास। ये तीनों फैसिलिटी एक ही है। ऑटोमेशन, ऑटोमेशन का मतलब क्या है? ऑटोमेटिक चलना। जैसे एक बार हमने कीबोर्ड से कुछ टाइप करके निर्देश दे दिए तो अब उसकी स्थिति बन जाती है, वो खुद ब खुद काम करके आउटपुट देगा कि आप लाते हो आउटपुट। बताओ आउटपुट वो खुद लाता है कि ऑटोमेटिक आता है? मतलब वो खुद लाता है कि हम लाते हैं? खुद ही लाता है ना, तो खुद लाता मतलब कंप्यूटर ऑटोमेटिक काम करता है, हमने इनपुट बस देना है, ऑटोमेटिक वो चलते रहता है। तो ये कुछ विशेषता है, इसके अलावा भी बहुत सारी होती है, आप इनको याद रख लेना। मिनिमम छः याद रहना चाहिए। मैंने बताया ना यहाँ कितनी है, देखो ज़रा, दस है, दस में से आठ याद रख लो, आठ, ये दो आप हटा दो। और यहाँ देखो मेमोरी है, कंसिस्टेंसी, रिलायब, इनको हिंदी में याद रख लेना। गति है, शुद्धता, कर्मठता। अब हिंदी में याद रखने से अच्छा है ऐसे याद रख लो, ये सरल लग रहा है, है ना। हिंदी में याद रखोगे ना तो पगला जाओगे। वर्सेटिलिटी क्या बोलेंगे, हर जगह व्याप्त है, मतलब उसको हिंदी में क्या बोलेंगे आप, हिंदी मीनिंग बताना। इन सभी के हिंदी मीनिंग बताओगे आप सभी, गूगल में सर्च करना है किसी को भी, जैसे मान लो स्पीड को तो आप बता दोगे, ऐसा टाइप करें एक्यूरेसी इन हिंदी, ऐसा लिखोगे सिर्फ तो ऑटोमेटिक उसका हिंदी बता देगा। उसको ले जाकर उसके सामने कॉपी में लिख लो पहले और एक साथ कमेंट कर देना, और नहीं करोगे दिक्कत होगी, तुम्हारी दिक्कत। इन्हीं को यहाँ पे देखो ये समझाया गया है, एक बार पढ़ लेना, पीडीएफ दे दिया हूँ मैंने सारी चीज़ों की। अब बताओ फ़ायदे तो देख लिए, हर चीज़ के फ़ायदे होते हैं, पर क्या कमी होती कि नहीं होती है? कोई कितने भी अच्छा व्यक्ति हो, कोई कितने अच्छा चीज़ हो, उसकी कमी होती है। तो आप कमी देख के ऐसा मत सोचा करो। मोबाइल लेने जाते हैं हम तो हम रिव्यू देख लेते हैं आजकल, अच्छी अच्छी चीज़ें देखे बोले इसमें ये कमी है, उसके कारण चलो अब ये नहीं लेते। फिर दूसरी चीज़ देखे, फिर ये कमी है, चल नहीं लेते। कितनी चीज़ देखोगे ऐसे में, कमी रहेगी कि नहीं रहेगी? रहेगी। तो कमी को इग्नोर करना चाहिए। अब देखो लैक ऑफ इंटेलिजेंस, एआई की कमी है। एआई मतलब मान लो इंसान को अपन कुछ बोल दे तो कॉमन सेंस से वो काम करता है, पर रोबोट को कुछ बोल दे तो कॉमन सेंस नहीं है, मतलब उसकी सोचने समझने की क्षमता नहीं है। सेल्फ प्रोटेक्शन है क्या, मतलब सेल्फ डिफेंस, अगर कोई उसको मारे ऐसा थप्पड़ तो रोक नहीं सकता वो, मार दे भाई, आग लगाए उसमें या कुछ भी हो जाए शॉर्ट सर्किट तो रोकेगा क्या? नहीं, वो रोबोट बन जाएंगे तब की बात अलग है, सेल्फ डिफेंस मोड। और लैक ऑफ डिसीजन मेकिंग, उदाहरण के लिए आपको भेजा गया कहाँ पे, फेमस दुकान कौन सी समोसे की बताओ जरा, जहाँ आप खाते होंगे कभी, कहीं खाए हो, मान लो मानसरोवर में ही या फिर गरबा स्वीट्स, अमित स्वीट्स भेजे। अब आपको बोला गया है दस समोसे लेकर जाओ, अपन कितने जने उतने समोसे लेकर जाओ। वहाँ गए गरबा में, आप अमित वाले के यहाँ दुकान बंद, आप आ गए वापस, बोले गरबा बंद थी, अमित भी बंद थी, तो इसका मतलब ऐसा थोड़ी बंद थी तो और कहीं से भी ला सकते थे। तो ये कौन सोचेगा, इंसान। मतलब डिसीजन इंस्टेंट जो है डिसीजन लेने की क्षमता किसमें है, अपने में। पर रोबोट क्या बोलेगा, अपन ने बोल दिया उसको गरबा तक जाना है, दस समोसे लेके आना है, उसको बंद दिखा, चुपचाप वापस आ गया, उसने लिया कि डिसीजन नहीं, तो ये क्षमता उसके पास नहीं है। तो ये कमियां हैं कुछ, कमी को इग्नोर करा जाता है, इसके बाद भी हम कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं कि नहीं बताओ, कर रहे हैं। तो ये कुछ कमियां हैं, इनको भी पढ़ लेना एक बार। अब बात करते हैं हम कंप्यूटर की जनरेशन। हमारी भी जनरेशन है, पहले वाली जनरेशन और पहले और पहले, तो हम धीरे धीरे क्या हो रहा है, अपग्रेड हो रहा है कि नहीं? पर अपग्रेड होने के साथ साथ जो है डिमोशन भी हो रहा है किसी चीज़ों में, तो कोई दिक्कत नहीं। हम यहाँ पढ़ेंगे किसमें, कंप्यूटर की पीढ़ियाँ, मतलब सबसे शुरू में जो कंप्यूटर बने थे उसमें कुछ और तकनीक रही होगी, फिर तकनीक को और चेंज किया गया, तकनीक मतलब समझ रहे टेक्नोलॉजी प्रोसेसिंग की, तो उसको और चेंज किया गया, मतलब पहले वाली जो टेक्निक रही होगी उसमें जो कंप्यूटर थे वो फर्स्ट जनरेशन के कहलाए, उसको और अपग्रेड करके कुछ अलग लगाया गया उसमें, उसको किस में शामिल कर दिया गया, सेकंड में।
फिर किसमें बना दिया गया, थर्ड में, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ। मतलब वर्तमान में कौन सी टेक्नोलॉजी चल रही है, फिफ्थ जनरेशन वाली, समझ गए। तो इन्हीं को हम कंप्यूटर की पीढ़ी या कंप्यूटर की जनरेशन बोलते हैं। मतलब हमारी जनरेशन में ये ऐसा चलता है, ऐसे बोलते होंगे कभी अपन, तो ऐसी पुरानी जनरेशन और पुरानी और पुरानी। मतलब यहाँ पे हम देखेंगे कि फर्स्ट जनरेशन में क्या यूज़ किया जाता था और क्यों उसको फर्स्ट बोला जाता था। इसके पहले भी तो कंप्यूटर बने होंगे ना, तो सही रूप से कंप्यूटर यहीं से बने थे। अब कितने कितने समय में कब कब क्या हुआ, जैसे हमारी जनरेशन की बात करें तो बीसवीं शताब्दी हम बोल सकते हैं, बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी मिक्स, ठीक है। तो ऐसा हम बोल सकते हैं अपन ने अपना समय माप लिए बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी। उसके पहले का और दूसरा था, अठारहवीं शताब्दी, सत्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी, ऐसे नहीं बोलते क्या। ऐसे यहाँ भी फर्स्ट जनरेशन को कब से कब तक लिए, सेकंड को, थर्ड को, फोर्थ को, फिफ्थ को। तो एक अनुमानित देख लेते हैं अपन। देखो जनरेशन जब आई थी उसके पहले भी कुछ चीज़ें बन चुकी थी। अब एक देखे हो आपने, अब एक देखे होंगे, एक स्लेट होती है, देखो मैं यहाँ दिखाता हूँ आपको, ये देखो, ये सबने देखे होंगे, देखे सबने? अगर स्पेशल नहीं देखे होंगे तो स्लेट यूज़ किए कि नहीं आपने बचपन में, कलम वाली लिखते थे तो आधे में स्लेट रहती थी और आधे में ऐसे ये रहता था, है ना। पर हम उसका उपयोग नहीं जानते थे, कोई बताता ही नहीं था, कैसे जानेंगे। वो अबेकस है। अबेकस जो है कैलकुलेशन करने का तरीका है, जोड़ घटाना गुणा भाग सब कर सकते हैं हम उसमें, इतने में एक, एक से लेके दस तक का रहता है उसमें, हम उसको गिनती बोलते हैं डायरेक्ट। बाद में पता चला कि नहीं तो ये तो अबेकस है, गुणा भाग करते हैं, हम तो उसको कुछ करते ही नहीं थे, बस बजा रहा है उसको, है ना। पता था क्या आपको, यूज़ करे कि नहीं बताओ, स्लेट यूज़ करेंगे ना। फुल वाली भी आती थी जिसमें ये दाने गुड़िया नहीं रहती थी, और एक हाफ वाली आती थी, हाफ आती थी जिसमें ये एक तरफ रहता और एक तरफ लिखने का, छोटा रहता तो मज़ा नहीं आती थी, लिखने की जगह कम मिलती थी। तो ये अबेकस है, और अबेकस का मुख्य उपयोग था गुणा भाग करने यानी कैलकुलेशन करने के लिए। सबसे पहला कंप्यूटर बोला जाता है इसको, है ना, चाइना में बना, मतलब कंप्यूटर का विकास वहाँ से शुरू हुआ है, फिर यूरोप तरफ गया, यूरोप से फिर अपने तरफ आया, ठीक है। ऐसे प्रिंटिंग भी कहाँ बनी, चाइना, है ना। अभी हर चीज़ चाइना में बन रही और हम उपयोग कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। एप्पल का फ़ोन चाइना में ही, उधर से आया है, यहाँ असेंबल होता है जो भी चीज़ और इधर आता है, मतलब वहाँ बहुत बड़ी जो है फैक्ट्री है, प्रोडक्शन बोल सकते हैं आप उसको। पास्कलाइन डिवाइस बनी थी, स्टेप रेकनर बना था, अर्थमेटियोर बना था, कैप्टोमीटर बना था, डिफरेंस इंजन है, एनालिटिकल इंजन और मिलेनियर, ये सब डिवाइस है जो जनरेशन के पहले थी। पर फाइनली जो जनरेशन आई वो कहाँ से आई बताओ जरा। लगभग, आप उसको एक्यूरेट मत बोलना, लगभग चालीस से छप्पन पचास के आसपास जो जनरेशन थी वो कौन सी थी, फर्स्ट जनरेशन। अब छप्पन के बाद जो बाकी दस साल अनुमानित मापो आप, बाकी की जो दस साल के आसपास की थी वो कौन सी थी, सेकंड। फिर उसके बाद देखोगे तो थर्ड कहाँ से चालू हुई, तिरसठ से अगले छः सात आठ साल तक। फिर उसके बाद इकहत्तर से अस्सी तक कौन सी चली, फोर्थ। और अस्सी से लेके अभी तक कौन सी चल रही है, फिफ्थ। समझ गए? ये एक्यूरेट याद मत करना, दस दस साल का एक स्लॉट ऐसे रख लो अनुमानित। अब सबसे शुरू में जो टेक्नोलॉजी आई थी वो थी ये बल्ब। इस बल्ब को बोला जाता था क्या? वैक्यूम ट्यूब। दूसरे में इसी को अपग्रेड करके क्या बनाया गया? ट्रांजिस्टर। देखो ये इस प्रकार से, ये तो देखे होंगे आपने, चिप रहे अभी दिखा मैंने मदरबोर्ड में लगे ढेर सारे, ये भी देखे होंगे आपने। इसी को अपग्रेड करके क्या बनाया गया? आईसी। ओ आईसी नहीं बोलते क्या? पर ये आईसी वो वाली नहीं है, ये आईसी मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट, बोले तो सिलिकॉन की बनी थी, सेमीकंडक्टर था। इसके बाद इसी को अपग्रेड करके क्या बनाया गया? V L S I, very large scale integrated circuit. और इसी को अपग्रेड करके क्या बनाया गया? Ultra large scale integrated circuit. मतलब धीरे धीरे टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती गई और अपग्रेड होकर कहाँ तक चली गई? अल्ट्रा लार्ज तक, जो कहाँ यूज होती है? फिफ्थ में। जैसे आपको बताया गया फर्स्ट जनरेशन में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती थी, तो आपको बताना क्या? वैक्यूम ट्यूब। सेकंड में ट्रांजिस्टर, थर्ड में आईसी, वीएलएसआई और अल्ट्रा। ठीक है, इधर फीचर से इधर हमको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, ये थोड़ा सा याद रख लो। यहाँ देखो, यहाँ आपको देखने को मिलेंगे ये जो पहली जनरेशन, वहाँ देखो जरा कौन कौन से कंप्यूटर थे, कौन कौन से थे। देखो एनिएक था, ये देखो देखने को मिल रहा है एनिएक था। उसके बाद देखो एडवैक, फिर क्या मिल रहा है? यूनिवैक। फिर देखो यहाँ पीडीपी था, आईबीएम सेवन सेवेंटी नाइन्टी यूनिवैक था, फिर आईबीएम थी तीन सौ साठ आ गया। थोड़ा सा एक ओवरव्यू रहना चाहिए, ये पूरी जनरेशन का एक टेबल है, आगे डिटेल में पढ़ना पड़ेगा इसको। फिर देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे मैकिनटोश का आ गया, एप्पल का आ गया, और अभी जो वर्तमान में हम यूज़ करते हैं लैपटॉप, टैबलेट, स्मार्टफोन, ये सब कौन सी जनरेशन के हैं? फिफ्थ के। मतलब वर्तमान में यही चल रही। और मुख्य फोकस इसका क्या है, ध्यान से देखो यहाँ पे एआई पर, मतलब कंप्यूटर को इस काबिल बना देना कि वो इंसान जैसे सोचने समझने लगे, है ना। ज़्यादा यूज़ करे तो निकल निकल के मारेगी, मारेगा कि नहीं मारेगा बताओ। जैसे चिट्ठी में देखे थे उसका ज़्यादा यूज़ करते थे, दिमाग ख़राब मत करना, मैं मैं भी घूमने जाऊँगा ऐसा बोलता था, वो बोलता था कि नहीं बोलता था। यहाँ देखो ईमेल यूज़ करते हैं हम, इंटरनेट यूज़ करते हैं, या फिर पावरफुल रिलायबल है ये काफ़ी। और इसके अलावा अभी हम हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं, एसएसडी यूज़ करते हैं स्टोरेज के लिए। जबकि पहले क्या यूज़ होता था, पहले नॉर्मल जो है आपका मैग्नेटिक टेप यूज़ होता था। मैग्नेटिक टेप बोले तो वो जो टेप वाला रहता था ना, रील देखे होंगे आपने, टेप कैसेट, वैसा ही यूज़ होता था। बीसीआर वाली जो मूवी रहती थी उसमें भी मैग्नेटिक टेप, यहाँ पे भी, यहाँ पे पोर्टेबल फ्लॉपी आ गई और बाद में ये हार्ड डिस्क आ गई। मतलब अभी हम जो है सबसे लेटेस्ट में जी रहे हैं। तो ये बेसिक चीज़ है आपकी जनरेशन की, इसको आप थोड़ा सा देख लेना। एक और टेबल बता दिया मैंने, देखो वैक्यूम ट्यूब पहले में, दूसरे में ट्रांजिस्टर, तीसरे में इंटीग्रेटेड सर्किट, फिर माइक्रो प्रोसेसर बोले तो वीएलएसआई, बोलेगा वी एल एस आई को क्या नाम से जाना जाता है, तो क्या बताओगे आप? माइक्रो प्रोसेसर बोलते कि नहीं प्रोसेसर अभी तो अब फोर्थ जनरेशन से प्रोसेसर बोल दिए इसको अपन ने, अभी भी प्रोसेसर। और यहाँ पे भी आपको प्रोसेसर यूज़ होता है, पर फोकस किस चीज़ पे है? एआई पर। एआई मतलब खुद से वो काम कर लेगा, आपको कुछ बताना बस है। मैं आपको यूज़ करना बताऊंगा चैट जीपीटी, को पायलट, बहुत सारे करे कि नहीं किसी ने यूज़? को पायलट है, चैट जीपीटी है, जेमिनी है, ये सब एआई है। एआई बोले तो हाँ, हमारा जो दिमाग है एआई पे काम करता है, मतलब हमारा दिमाग एआई है। तो इसी की जो टेक्नोलॉजी कहाँ अप्लाई हो रही है? कंप्यूटर में, पर पूरी तरीके से नहीं बनी है, अभी भी इंसान की ज़रूरत पड़ेगी। इनको पढ़ लेना आप एक बार। फर्स्ट जनरेशन में क्या क्या था, ये देखो, वैक्यूम ट्यूब को एक बल्ब भी कहा जाता था। बल्ब होता है ना घर में बल्ब, वो हेलोजन इस प्रकार का देखे होंगे आपने, गाड़ियों में सामने हेलोजन लगा रहता, तो उसको भी बल्ब बोलेंगे हेलोजन को। मशीन भाषा का उपयोग करता था, चुंबकीय ड्रम स्टोरेज के रूप में। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ होता था, मैंने रियल टाइम बताया था ना आपको मिसाइल लॉन्चिंग के लिए, उसी का भाई है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। बैच का मतलब हो जाता है, आपने देखे होंगे ना, pgdCA का अलग बैच है, DCA का अलग बैच है, बी एल एल बी का अलग बैच है। तो हर एक बैच को एक टाइम ड्यूरेशन दे दिया अपन ने, तो इसको ऐसे ही एक ढेर सारे बंडल काम को मिलाकर एक बैच बना देता है, इस कारण इसको बैच ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, आगे विस्तार से और पढ़ लेंगे। और इसमें इनपुट के रूप में यूज़ होता था पंच कार्ड। देखो पंच कार्ड, अब पंच कार्ड क्या है, देखो ये ओ एम आर सीट टाइप का छेद छेद वाली सीट है जो इनपुट के लिए यूज़ होती थी, मतलब हम स्कैन करते थे वो इनपुट हो जाता, जो भी होता ना वो वाला। यूनिवैक है, एडवैक है, ये सब इसके उदाहरण है जो अपने टेबल में पढ़े ना वो डिस्क्राइब किया गया यहाँ पे, हिंदी भी है और इंग्लिश भी है। ये था हमारा, ये देखो यहाँ फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर, ये देख देख सकते हैं। देखो व्यक्ति खड़ा है, बिल्डिंग बराबर के रहते हैं, और अभी तो देखो एक बिल्डिंग में ढेर सारे आ जाते हैं। उसके बाद सेकंड जनरेशन में कुछ इस प्रकार आ गए, देखो छोटे हो गए कि नहीं, देखो ये अलमारी बराबर के हो गए, एक अलमारी रखी मान लो, और देखो ये इनपुट किया जा रहा है इतना बड़ा, देखो टाइपराइटर। और थर्ड जनरेशन में कैसे आ गए, ब्रीफ केस जैसे, दिख रहा है, ये देखो आईसी लगी थी। और फोर्थ जनरेशन में कैसे आ गए, देखो अभी इस प्रकार के कंप्यूटर देखे होंगे आपने, देखे ना, मॉनिटर पीछे ढेर सारा रहता, टीवी किसी घर में टीवी मिल जाएगी अभी, है ना, और ज़्यादातर घरों में तो अभी ये लेने लगे हैं, वो अच्छी चल रही है, उसके बाद भी नहीं कहते हमको एलईडी लेना है, मतलब फ्लैट स्क्रीन चाहिए हमको, स्मार्ट टीवी। व्यक्ति स्मार्ट नहीं बना है, व्यक्ति और इमोशन में जा रहा है, पर स्मार्ट उपयोग कर रहा है, स्मार्टफोन उपयोग कर रहा है, स्मार्ट टीवी उपयोग कर रहा है, हर चीज़। और व्यक्ति कैसा बनते जा रहा है, पीछे जा रहा है, क्योंकि सिंपल सी बात, जितना आप दूसरों का सहारा लोगे उतना आप कायर बनोगे, दिमाग भी कायर बनेगा, सोचेगा समझेगा नहीं। और ये हो गए हमारे पांचवी जनरेशन, बोले तो ये देखो ये ये होंडा कंपनी ने बनाया ये रोबोट, इसका नाम है असीमो, याद रखना, जीके में पूछ लेता है, एमपीपीएससी में पूछा था, है ना।
चलो ये जनरेशन हो गई। आप थोड़ा सा इतिहास जान लेते हैं। इतिहास बोले समझ रहे हैं ना, पुरानी बात है, जो बीत गया उसको क्या बोलते हैं, इतिहास। पर कंप्यूटर के क्षेत्र में जो बीत गया उसको कंप्यूटर का इतिहास बोलेंगे। क्या क्या बीता यहाँ देखो जरा, सबसे पहली बार क्या बना था, अबेकस। अबेकस का पूरा नाम याद रखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, पर लिखा वहाँ पे। बीट्स होती थी, इनको बोलते थे, छोटे छोटे दाने हैं ना, इनको बीट्स बोला जाता है, बीट है ना। और बीट कहाँ है, लकड़ी के, मतलब ये आपका लकड़ी का फ्रेम भी हो सकता है और स्टील या लोहे का। और बीच वाली जो तार है, तार में देखो आपको अपर डेक दिख रहा है ऊपर वाला, और नीचे दिख रहा है लोअर डेक। ये कैलकुलेशन के लिए यूज़ होता था। अब अबेकस का किस, किस, किस प्रकार उपयोग करते हैं अब मैं बता नहीं सकता, वो आपको वहाँ जाना पड़ेगा अबेकस, है ना, मेंटल कैलकुलेशन वाले में। कहाँ बना था देखो जरा यहाँ पे, बेबीलोन मेसोपोटामिया में अंकों गणना के लिए इसको यूज़ किया जाता था। चीन में बना था सोलह सौ दो में। सोलह सौ दो समझ रहा है, सन सोलह सौ में क्यों ना आया था वास्को डी गामा? नहीं, वास्को डी गामा नहीं आया था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई थी, है ना। चौदह सौ अंठानवे में आया था वास्को डी गामा, उसके बहुत दिन बाद आया था। मतलब वहाँ से वो धोखे से निकला था, कहाँ पे वो निकला था? नहीं, पह, सबसे पहली बार, अच्छा अमेरिका की खोज किसने की है? हाँ, वो निकला था इंडिया को ढूंढने, तो उन्होंने उसने इधर रूट ना करके उधर घुस गया सीधे वो वाली जगह में, अमेरिका। तो अमेरिका की खोज नहीं, खोज काहे के लिए करेगा, पहली बार देखा ऐसा बोल सकते हैं कि अमेरिका उसी ने खोज लिया। वो अमेरिका पहले ही था, भारत भी किसी ने थोड़ी खोजा, भारत तो था ही, भारत जाने का रास्ता खोजा है, ये नहीं कि भारत को खोजा। तो कोलंबस निकला था इंडिया के लिए, तो वो पहुंच गया कहाँ पे, अमेरिका में। अब हमारे इधर को क्या बोलते हैं, बेस्ट, अपन क्या बोलेंगे उधर वेस्ट इंडीज बोलते हैं ना, उधर वाले वेस्ट इंडीज बोलते हैं और इधर ईस्ट इंडीज। तो ईस्ट इंडिया कंपनी क्यों आई थी, उधर से ईस्ट में आई थी इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी था, और अगर वो उधर चल जाती तो वेस्ट इंडिया कंपनी। वो कहाँ गया, वेस्ट तरफ चला गया, तो इसलिए उस क्षेत्र को क्या बोल दिया उनने, वेस्ट इंडीज। इंडिया के किस साइड में है, हाँ पश्चिम क्षेत्र में है, और अपन किस साइड में आ गए, यूरोप के ईस्ट में, तो ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी। चलो बाकी कथा बाद में छोड़ो। ये था आपका नेपियर बोन्स, कुंडली टाइप का दिख रहा है, कुंडली चेक करते जैसा, ठीक है। ये भी क्या करता था, जोड़ घटाना गुणा भाग करता था। किसने बनाया था, जॉन नेपियर ने। अब जो नाम जैसे मान लो आप बना दोगे कोई, तो आपके सरनेम या कुछ के नाम पे कोई आविष्कार हो जाएगा, है ना, कॉपीराइट नहीं लेगा कोई। पास्कलाइन डिवाइस बनाई गई थी। अब ये डिवाइस आज के ऑडोमीटर जैसे काम करती है। ऑडोमीटर समझते कि नहीं, कितने किलोमीटर हमारी स्कूटी चल चुकी है, चली कि नहीं चली, घूमता वहाँ पे। पहला वाला दस बार घूमेगा तब दूसरा वाला एक बार घूमता है, और दूसरा वाला दस बार घूमेगा तब वो उसके आगे वाला एक बार घूमता है, ऐसे ही होता है ना। तो ये पास्कलाइन डिवाइस थी।
इसके बाद बना लेबनीज कैलकुलेटर। ये सब जोड़ घटाने वाली मशीन, देखो ध्यान से यहाँ पे आपको बस इतना ध्यान देना किसने बनाया कब बनाया, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। साथ ही देखो डिफरेंस इंजन बना, डिफरेंस इंजन फेल हो गया, फेल हो गया तो ये व्यक्ति ने बनाया था चार्ल्स बेबेज, कंप्यूटर के पिताजी ने। तो उन्होंने अगला जो मशीन बना उसका नाम था एनालिटिकल इंजन। एनालिटिकल इंजन बना जो कि विश्व का पहला कंप्यूटर था, तो इसलिए उन्हें क्या बोला जाता है, फादर ऑफ कंप्यूटर। अब कंप्यूटर बस बनाने से काम चलेगा, जैसे मैंने बताया मशीन खुद से काम नहीं करती, क्या बनाना पड़ता है, प्रोग्राम, प्रोग्राम या कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर। तो प्रोग्राम इन्होंने तो हार मान लिए थे, पर ये देखो सुंदर सी लेडी आई, इनने प्रोग्राम लिखा, प्रोग्राम लिखा तो कौन से नाम से लिखा, इनका नाम था लेडी एडा। तो उन्होंने जो प्रोग्राम लिखा या प्रोग्रामिंग, उसका नाम भी एडा पड़ गया। देख रहा है, मतलब उनने खोज की तो उसका नाम भी पड़ गया। तो ऐसे आप भी कुछ खोजो तो आपका नाम भी पड़ जाएगा। अब आपके नाम के ढेर होते हैं, है कि नहीं, जैसे रोहित नाम के ढेर सारे होंगे, तो कुछ एंटिक ब्रांड बना देना खोजने के बाद पता चल रहा जंघेला नाम के ढेर है। पहले तो ऐसे नाम के रहते ही नहीं थे, उधर ही रहते थे बाहर, किंग चोंग किंग कॉन्ग कुछ भी रहते हैं। हाँ, तो एडा नाम की पहली प्रोग्रामिंग थी जिसको किसने बनाया था, लेडी एडा अगस्ता ने। और पहला कंप्यूटर किसने बनाया था, चार्ल्स बेबेज ने। कब बनाया था भाई, 1833 में। और क्या नाम था इस कंप्यूटर का, एनालिटिकल इंजन, ठीक है, विश्लेषण करने वाला। तीन प्रकार की गणनाएं करता था, प्लस माइनस इंटू, भाग नहीं करता था। भावनाओं में बह के भाग भी मत बोल देना, प्लस माइनस इंटू डिवाइड बोल देंगे कि नहीं, तो डिवाइड नहीं है यहाँ पे, ध्यान रखना, गलत हो जाएगा क्वेश्चन। और यहाँ लिखा भी था देखो, विश्व का पहला प्रोग्रामिंग कंप्यूटर, बोले इसमें प्रोग्रामिंग की जा सकती थी, ठीक है। कौन सी प्रोग्रामिंग करे थे, एडा। अब फिर टेबुलेटिंग मशीन बन गई, जनगणना समझते हैं, सेंसस हर दस साल में होना चाहिए, पर इंडिया में तो पता नहीं कब हुआ था, भूल गए हम। हाँ, अब भूल जाओ उसको, ग्यारह को याद रखने की चीज़, पंद्रह साल पहले की चीज़। तो ये अमेरिका में जनगणना करने के लिए यूज़ की जाने वाली मशीन थी। आज की डेट में इतना ही होगी, पर शुरुआत में होती थी। किसने बनाया था, हरमन होलरिथ ने बनाया था, अमेरिकन साइंटिस्ट है, अठारह सौ नब्बे में। पंच कार्ड मैंने बता दिया था, इनपुट करने के लिए यूज़ किया जाता था पहली जनरेशन में। उसके बाद एबीसी मशीन बनी। एबीसी मशीन बोले तो एक मान लो स्टूडेंट है, एक है प्रोफेसर, दोनों ने मिलकर इस मशीन को बनाया। इसलिए देखो एटानासॉफ बेरी कंप्यूटर। एटानासॉफ कौन था, प्रोफेसर, बेरी कौन था उसका स्टूडेंट। पर ऐसे नाम से पता चल रहा है कि स्टूडेंट प्रोफेसर होंगे, नहीं ना। तो दोनों को मिलाकर क्या बने दिए, एटानासॉफ बेरी, यानी कि ABC computer, A B computer, ABC बोल सकते हो उसको अपन। कब बना था, बयालीस में बना था। और ये देखो ये जॉन एटानासॉफ और उस, उनके स्टूडेंट ई बेरी। बेरी एक खाने की चीज़ है क्या, बेरी रहती क्या, हाँ। और बेरी बेरी रोग भी रहता है, है ना। कौन सी विटामिन से होता है, बी से, बी से ही होता है। और ए से क्या होता है, ए की कमी से आंखों वाला होता है ना कुछ, हैं? हाँ, पूरा याद करके बताना। ए बी सी डी, तीन चार विटामिन है ना, बाकी के मत करना, ई भी मत करना, वो एफ के जो भी बी के ढेर सारे रहते हैं, कुछ मत करना, सिर्फ चार विटामिन की बीमारी कौन कौन सी होती है पता तो रहना चाहिए, और उस बीमारी को दूर करने के लिए क्या खाएंगे वो भी पता रहना। बीमारी जब ढूंढ लोगे भाई, उसकी पूर्ति के लिए कुछ तो करोगे, विटामिन ए की पूर्ति के लिए क्या करते हैं आप, तो वो चीज़ रहना चाहिए। फिर मार्क वन आया, ऐसे करके आप देखो एन ई ए, इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, देखो एन ई ए, तो एक दो बार पढ़ लो, आपकी रूटीन में वैसे ही आ जाता है, याद नहीं रखना, याद रखोगे तो भूल जाओगे। और किसने बनाया था, जॉन मुचली और जे पी एकर्ट के द्वारा। ये फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर के वो थे बनाने वाले, मतलब ये पहला जनरेशन का कंप्यूटर है। उसके बाद देखो एडसेक बना, एडसेक के बाद आप देखोगे एडवैक बना, ये सब फर्स्ट जनरेशन के, यूनिवैक है, तो ये ध्यान रखना। जैक्वार्ड लूम कपड़ा बुनने वाली मशीन थी शुरुआत में, ये देखो ये दिख रहा है, कपड़ा बुनती थी ये मशीन, इसमें भी कंप्यूटराइज चीज़ें यूज़ होती थी। तो यहाँ अपन ने थोड़ी सी बेसिक चीज़ें जो पुराना इतिहास देखे हैं, इतिहास को जान ली, यहाँ पे आप जनरेशन पढ़ लेना और इतिहास। अगला जो देखेंगे अपन क्या, कंप्यूटर के प्रकार, जितने भी प्रकार है वो देखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं।